डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, जल के बिना हम अधिक समय तक जीवित नहीं रह सकते। हमारे शरीर में 70% जल होता है, इसीलिए जल के बिना जीवन की कल्पना हम कर ही नहीं सकते। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या कुछ दिया हुआ है। ये Class 3 का साइंस बुक है और Ch 4.1 है, यूनिट 4 वाटर के बारे में इसमें दिया हुआ है और इस चैप्टर का नाम है WaterForMyFamily, जल हमारे परिवार के लिए। तो इस चैप्टर में जल से संबंधित दिया हुआ है, क्या कुछ दिया हुआ है इसमें पढ़कर हम लोगों को देखना पड़ेगा तभी पता चलेगा। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। Water is a prime necessity, जल एक प्रमुख आवश्यकता है। For our daily requirement of water we utilize the available fresh water in the form of surface water and ground water resources. जल की दैनिक आवश्यकता के लिए हम सतही जल और भूमिगत जल संसाधनों के रूप में उपलब्ध ताजे जल का उपयोग करते हैं। Fresh water present on the surface of the earth is known as surface water, whereas water present below the surface of the earth is known as ground water. पृथ्वी की सतह पर मौजूद ताजे जल को सतही जल के रूप में जानते हैं, जबकि पृथ्वी के सतह के नीचे मौजूद जल को भूमिगत जल के रूप में जाना जाता है। In village usually we get water from ground water resources. गांव में आमतौर पर हमें भूमिगत संसाधनों से जल मिलता है। 1 नंबर में दिया हुआ है फ्रॉम डगवेल, मतलब खोदे गए कुएं से, यूजिंग हैंड पंप्स, चापाकल के उपयोग से, और ट्यूबवेल्स अथवा नलकूप से। तो इस तरह के तीन चीज़ें जो है गांव में अक्सर उपयोग होता है इसका। और इसके आगे है in towns and cities water is mainly supplied by public water supply system. शहरों और नगरों में पानी की आपूर्ति मुख्य रूप से सार्वजनिक जल आपूर्ति प्रणाली द्वारा की जाती है। It then purifies it and sends to our homes through a network of pipes. वे इसे शुद्ध करके It then purifies it and sends to our homes through a network of pipes. वे इसे शुद्ध करते हैं और पाइप के नेटवर्क के माध्यम से हमारे घरों में भेजते हैं। In some remote villages, deserts and hilly areas, people have to carry fresh water from far away distance. कुछ दूर दराज के गांवों में, रेगिस्तानों और पहाड़ी क्षेत्रों में लोगों को दूर से ताज़े जल लाना पड़ता है। Usually female folks of the villages are seen carrying water in pitcher containers on their head और ऑन साइड्स। आमतौर पर गांवों की महिलाओं को अपने सिर पर या कमर पर घड़े या अन्य बर्तन को ढोते हुए देखा जाता है।
और आगे दिया हुआ है, water is used in various household activities and in irrigation etc. पानी का उपयोग विभिन्न घरेलू गतिविधियों और सिंचाई आदि में किया जाता है। This water often is not fit for drinking. यह पानी अक्सर पीने के लायक नहीं होता। By boiling, chlorination and using water filters we can make it safe for drinking purpose. उबाल कर, रसायन मिलाकर और फिल्टर करके हम इसे पीने के लिए सुरक्षित बना सकते हैं। Do animals and plants need water? क्या जानवरों और पौधों को पानी की जरूरत होती है? वाटर इज लाइफ, जल ही जीवन है। Can't imagine life without water. हम पानी के बिना जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। Life involve in water itself, जल में ही जीवन विकसित हुआ है। The body of most living things contains a large proportion of water. अधिकांश सजीवों के शरीर में पानी का एक बड़ा हिस्सा होता है। Whether plants or animals, all of them need water to live. चाहे पौधे हो या जानवर, इन सभी को जीने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। Water for plants and animals, पौधों और जानवरों के लिए जल। Plants need water to make their food with the help of carbon dioxide in the presence of sunlight. पौधों को सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से अपना भोजन बनाने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। The process is known as photosynthesis. इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण के रूप में जाना जाता है। Some plants like lotus, water lily, hydrilla, etc. that live in or on water are called aquatic plants or hydrophytes. कुछ पौधे जैसे कि कमल, वाटर लिली, हाइड्रिला आदि जो पानी के अंदर या पानी पर रहते हैं उन्हें जलीय पौधे या हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है। On the other hand, some plants like cactus, date palm, croton, babul live in areas of low rainfall such as deserts. दूसरी ओर कुछ पौधे जैसे कि कैक्टस, खजूर, क्रोटॉन, बबूल कम वर्षा वाले क्षेत्रों में जैसे कि रेगिस्तान में रहते हैं। They need less water for their survival and are called xerophytes. उन्हें जीवित रहने के लिए कम पानी की आवश्यकता होती है और इसे जेरोफाइट्स कहा जाता है। Among animals, some of them like prawn, crab, starfish, octopus, fish, whale, etc. that live in water and die outside water are called aquatic animals. जानवरों में से कुछ जैसे झींगा, केकड़ा, स्टारफिश, स्टारफिश को तारा मछली कहा जाता है, ऑक्टोपस, मछली, व्हेल आदि जो पानी में रहते हैं और पानी के बाहर मर जाते हैं उन्हें जलीय जानवर कहा जाता है। Desert animals such as camel, horn toad, lizard etc need less water. रेगिस्तानी जानवर जैसे कि ऊंट, सींग वाले मेढक, छिपकली आदि को जीने के लिए कम पानी की आवश्यकता होती है।
Camel is called the ship of the desert. ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। Other desert animals are kangaroo, rat, jackrabbit, etc. Such animals requiring less water are termed as xerocoles. अन्य रेगिस्तानी जानवर कंगारू, चूहा, जैक खरगोश आदि हैं। कम पानी की आवश्यकता वाले ऐसे जानवरों को जेरोकॉल कहा जाता है। When plants do not get water, wilting of leaves takes place. जब पौधों को पानी नहीं मिलता है तो पत्तियां कमजोर हो जाती हैं। लीव्स लुक पेल, पत्तियां पीली दिखने लगती है। It gives us a sign that the plants is thirsty. यह हमें संकेत देती है कि पौधा प्यासा है। Plants ultimately die without water. पौधे अंततः पानी के बिना मर जाते हैं। When an animal does not get water firstly it becomes thirsty. जब किसी जानवर को पहले पानी नहीं मिलता है तो वह प्यासा हो जाता है। After some times it becomes restless. कभी-कभी वह बेचैन हो उठता है। It starts wandering far and near in search of water. और यह पानी की तलाश में दूर-दूर तक भटकने लगता है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। ये इस चैप्टर का क्वेश्चन 1 नंबर में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, जो दो दो करके ब्लैंक्स दिया हुआ है इसमें। क्वेश्चन नंबर 2 में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है और क्वेश्चन नंबर 3 में जो कि इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ।
ये चैप्टर 4.1 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो ब्लैक लेटर में लिखा गया है वो खाली जगह में भर जाएगा, ये उसका आंसर है, इसको आप अपने बुक में भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 2 में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, तो यहाँ पे ये रेड लेटर में जो है वो क्वेश्चन लिखा हुआ है और ट्रू फॉल्स जो है इस यहाँ पे एफ और टी के रूप में यहाँ दिया गया है। यहाँ पे जैसे फॉल्स हो गया, फॉल्स, ट्रू फॉल्स, इस तरह से, तो यहाँ से आप बना सकते हैं इसको। और question number 3, answer the following question, what happens if plant do not get water? If plants do not get water, it will die. How can we make water safe for drinking? By boiling, chlorination and using water filters, we can make water safe for drinking purposes. Question number C, define xerocoles with examples. Organisms that require less water to survive are called xerocoles. Camel and lizard are two examples of xerocoles. What is a public water supply system? Public water supply system supplies water in towns and cities. It obtains water from rivers and lakes, then purifies it and send to send it to people.
Question number E, describe the process of photosynthesis. Plants need water to make their food with the help of carbon dioxide in the presence of sunlight. This process is known as photosynthesis. What is surface water? Explain with examples. Fresh water present on the surface of the earth is known as surface water. Pond and river are two examples of surface water.
तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।